लोगों का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर जिसका नाम है GS with Lokendra Singh, जहां पर मैं आप लोगों को MP GK complete करवा रहा हूं। MP GK के कोर्स के अंतर्गत हम लोग MP polity पे पहुंच गए हैं। It means के mppsc prelims का जो आप लोगों का सिलेबस है उसमें जो फिफ्थ यूनिट है, फिफ्थ यूनिट के अंतर्गत जो मध्यप्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था लिखा हुआ है वहां पर हम लोग पहुंच गए हैं। और उसके अंतर्गत हम लोगों ने मध्यप्रदेश के राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद से संबंधित क्लास कर ली है। आप लोग उन क्लासेस को जरूर देखें, वहां से आपको जरूर फायदा होगा। आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो मध्यप्रदेश की कार्यपालिका के अंतर्गत एक और शख्स, एक और महत्वपूर्ण पद जिसको हम लोग महाधिवक्ता के रूप में जानते हैं, उसके संबंध में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। आपको पता ही होगा कि मैंने जब आप लोगों को पढ़ाया था कि कार्यपालिका, मध्यप्रदेश की कार्यपालिका अर्थात मध्यप्रदेश के अंतर्गत कानून को लागू करवाने वाले लोग, उसके अंतर्गत राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और महाधिवक्ता के विषय में मैंने आप लोगों को बताया हुआ था। महाधिवक्ता आज वही हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो महाधिवक्ता राज्य की कार्यपालिका का एक अंग है। अगर मान लीजिए आपसे कभी पूछा जाए कि महाधिवक्ता किसका अंग है, तो राज्य की कार्यपालिका का यह एक अंग है। ये क्या काम करता है? ये राज्य सरकार के लिए वकील का काम करता है। अब हम लोगों को दिमाग में ये आता है कि राज्य सरकार को वकील की जरूरत क्यों पड़ जाती है। देखिए दोस्तों, हमारे देश के अंतर्गत संविधान और कानून का शासन है, अर्थात पूरा देश संविधान और कानून के अनुसार चलता है। तो केंद्र सरकार को भी और राज्य सरकार को भी कानून के अनुसार ही काम करना पड़ता है। तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों के पास में कानूनी सलाहकार की आवश्यकता होती है। केंद्र सरकार के अंतर्गत बात करें तो महान्यायवादी इसका काम करते हैं और राज्य सरकार के अंतर्गत बात करें तो महाधिवक्ता यह काम करते हैं। तो ये राज्य सरकार को कानून के मामले में और संविधान के मामले में सलाह देने के लिए नियुक्त किए जाते हैं, ताकि राज्य सरकार से किसी प्रकार के कानून का उल्लंघन ना हो पाए। तो आज हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण पद अर्थात महाधिवक्ता को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों, महाधिवक्ता आप लोग अपने कॉपी के अंतर्गत हेडिंग डाल लीजिएगा। महाधिवक्ता जो होता है वह राज्य का प्रथम विधिक अधिकारी होता है, अर्थात यह राज्य का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है। जितने भी राज्य सरकार के प्रशासनिक अधिकारी हैं कानून के संदर्भ में, मैं जजेस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं न्यायपालिका की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कानून के संदर्भ में, प्रशासनिक संदर्भ में बात कर रहा हूं। प्रशासन के संदर्भ में यह सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है राज्य सरकार का। तो फर्स्ट पॉइंट लिख लीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जा सकता है। राज्य का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है। पूछा जा सकता है कि राज्य सरकार के लिए सबसे बड़ा विधि अधिकारी कौन होता है, तो वह महाधिवक्ता ही होता है। उसके बाद में जैसा कि आप लोगों के सिलेबस के अंतर्गत लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था पढ़ना है। अर्थात जो जो भी अधिकारी अथवा जुडिशरी के संदर्भ में हम लोग बात करेंगे तो वहां पर हमें उसके अनुच्छेदों का अध्ययन जरूर करना है, क्योंकि अनुच्छेदों से आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। संवैधानिक व्यवस्था अर्थात संविधान का अनुच्छेद, वहां से आप लोगों के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो इस पद का उल्लेख कहां पर किया गया है दोस्तों? जो हमारा महाधिवक्ता है उस पद का उल्लेख अनुच्छेद 165 के अंतर्गत किया हुआ है कि एक महाधिवक्ता होंगे जो राज्य सरकार के वकील का कार्य करेंगे। तो आर्टिकल 165 में लिखा हुआ है कि राज्य के लिए एक महाधिवक्ता होते हैं। अब इसकी वही स्थिति होती है राज्य सरकार के लिए जो स्थिति केंद्र सरकार के लिए महान्यायवादी अर्थात अटॉर्नी जनरल की होती है। वहां पर भी महान्यायवादी केंद्र सरकार को सलाह देने के लिए होते हैं। तो इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा कि राज्य के अंतर्गत राज्य के अंतर्गत महाधिवक्ता की वही स्थिति होती है, राज्य के अंतर्गत महाधिवक्ता की वही स्थिति होती है जो संघ में महान्यायवादी रखता है, जो संघ में अर्थात केंद्र सरकार में अर्थात यूनियन गवर्नमेंट के अंतर्गत महान्यायवादी रखता है, है ना। कौन रखता है? महान्यायवादी रखता है। फिर दोस्तों बात आती है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि राज्य के महाधिवक्ता बनने के लिए कौन सी योग्यताओं का होना आवश्यक है। तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता होनी चाहिए, तब जाकर के कोई व्यक्ति राज्य का महाधिवक्ता बनने के योग्य हो पाता है। और उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने की योग्यता का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 117 में किया गया है। उस उस योग्यता के अनुसार कौन व्यक्ति हो सकता है महाधिवक्ता? जो कि भारत का नागरिक हो। भारत का नागरिक होने के साथ साथ दो में से कोई एक योग्यता का होना आवश्यक है। वो दो कौन सी योग्यता है स्क्रीन के ऊपर आपके लिखी हुई है यहाँ पर, है ना। कौन सी योग्यता हो सकती है? या तो लगातार 10 वर्ष तक किसी न्यायिक पद पर रहा हो, किसी जुडिशरी पोस्ट पर रहा हो, या फिर लगातार 10 वर्ष तक एक अथवा अधिक उच्च न्यायालय में अधिवक्ता it means के वकील का काम किया हुआ होना चाहिए। तो भारत का नागरिक होने के साथ साथ इन दोनों में से एक योग्यता का होना अनिवार्य है, तब जाकर के व्यक्ति महाधिवक्ता बनने के योग्य होता है। तो जल्दी से फटाफट इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा आप लोग। योग्यता क्या है गाइस? योग्यता है राज्य उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के योग्य होना चाहिए। राज्य उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के योग्य होना चाहिए। न्यायाधीश की योग्यता कौन से आर्टिकल में है, तो ये पॉइंट भी नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, प्री के अंतर्गत ये क्वेश्चन आप लोगों का हो सकता है।
अनुच्छेद 217 के अनुसार निम्न योग्यताओं का होना आवश्यक है। आर्टिकल 217 के अनुसार निम्न योग्यताओं का होना आवश्यक है। पहला है भारत का नागरिक होना चाहिए। भारत का नागरिक होने के साथ साथ और निम्न में से कोई एक, निम्न में से कोई एक का मतलब या तो इसमें से या इसमें से, दोनों में से कोई एक योग्यता होनी चाहिए। फटाफट नोट कर लीजिए, समझा तो मैं आप लोगों को चुका ही हूं, लिख लीजिएगा। न्यूनतम 10 वर्ष की न्यायिक सेवा होनी चाहिए, कोई भी जुडिशियल पोस्ट हो उसके ऊपर 10 वर्ष तक रहा हो, या फिर न्यूनतम, न्यूनतम 10 वर्षों के लिए, न्यूनतम 10 वर्षों के लिए एक या अधिक उच्च न्यायालय में लगातार अधिवक्ता का कार्य करने वाला व्यक्ति होना चाहिए, अधिवक्ता का कार्य करने वाला व्यक्ति होना चाहिए। ठीक है, अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि महाधिवक्ता अर्थात राज्य सरकार के वकील की नियुक्ति कौन करते हैं? यह राज्यपाल करते हैं, है ना, राज्यपाल के माध्यम से की जाती है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि क्या यह राज्यपाल की विवेकी शक्ति है? जी नहीं। राज्यपाल राज्य मंत्री की सलाह पर, राज्य, राज्यपाल राज्य मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद की सलाह पर, मंत्री परिषद की सलाह पर यह नियुक्ति करते हैं। तो पॉइंट नोट कर लीजिएगा, महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल, परंतु राज्य मंत्री परिषद की सलाह पर ही नियुक्ति होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि राज्य मंत्री परिषद अपने पसंद का वकील रखना चाहेगी, तो राज्य मंत्री परिषद अर्थात राज्य सरकार जिसको कहेगी उसी व्यक्ति को राज्यपाल राज्य का महाधिवक्ता नियुक्त करते हैं। तो आप आगे की बात करते हैं दोस्तों। <clears throat> नेक्स्ट अगली पीपीटी की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगली पीपीटी पर दिया हुआ है कि इनका कार्यकाल कितना होता है, महाधिवक्ता कितने साल तक काम कर सकते हैं। तो यह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, अर्थात राज्यपाल इनको बीच में भी अर्थात पांच वर्ष के पहले भी इनको हटा सकते हैं। क्यों? जैसे मान लीजिए मैं ही सरकार हूं, मैंने एक व्यक्ति को महाधिवक्ता के रूप में पसंद किया, लेकिन बीच में मुझे उनका काम पसंद नहीं आया। बीच में जब काम पसंद में नहीं आया या उन्होंने जो महाधिवक्ता से जुड़ी हुई कंडीशंस है उनको उन्होंने माना ही नहीं, तो ऐसी परिस्थिति में मैं सरकार राज्यपाल से कहूंगा कि इनको बीच में ही बर्खास्त कर दिया जाए। तो यही है राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत, अर्थात पांच साल के कार्यकाल के बीच में ही राज्यपाल मंत्रिपरिषद की सलाह पर बर्खास्त कर सकते हैं। तो लिखेंगे राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत मित्रों पद धारण करता है। फिर उसके बाद बात करें अगर हम लोग कि सामान्यतः इसका कार्यकाल कितना होता है, जनरली पांच वर्ष का होता है, सामान्यतः पांच वर्ष का होता है। लेकिन अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है कि महाधिवक्ता का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, उसमें दो, तीन, चार, पांच इस तरीके के वर्ड्स यूज हो तो फिर आप लोग पांच वर्ष लगा सकते हैं। परंतु अगर, अगर उसमें ये वाला शब्द लिखा हुआ हो ऊपर वाला, तो यही सही आंसर माना जाएगा। अगर मान लीजिए ऐसा पूछा जाए कि महाधिवक्ता का कार्यकाल कितना होता है, अगर उसमें राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत शब्द जुड़ा हुआ है, उसके साथ साथ पांच वर्ष भी लिखा हुआ है भले से, तो भी आप लोगों को यही आंसर देना है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत यही लिखा हुआ है। ठीक है, फिर इसके बाद ये रिजाइन किसको देते हैं, महाधिवक्ता त्यागपत्र किसको देते हैं, तो राज्यपाल को ये अपना रिजाइन देते हैं, गवर्नर को अपना त्यागपत्र देते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर उसके बाद इनके वेतन भत्ते कौन निर्धारित करता है, महाधिवक्ता के वेतन भत्ते भी राज्यपाल के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। तो लिख लीजिएगा, वेतन भत्ते राज्यपाल के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। तो सामान्यतः इनके वेतन कितने होते हैं, इनका वेतन होता है दोस्तों राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर। राज्य उच्च न्यायालय, राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर इनका वेतन होता है। अब राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का वेतन कितना होता है, दो लाख पच्चीस हजार रुपए। दो लाख पच्चीस हजार रुपए उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का मासिक वेतन होता है, इतना इनको भी मिलता है। अब कार्य एवं शक्तियों पर फोकस करते हैं, हेडिंग डाल लीजिएगा कार्य एवं शक्तियां। तो चूंकि यह राज्य सरकार के कानूनी सलाहकार होते हैं, तो राज्यपाल जो भी इनको कानूनी काम करने को कहते हैं वो सारे कानूनी काम यह राज्यपाल की, राज्यपाल की तरफ से सरकार के लिए करते हैं। ठीक है, तो लिखेंगे दोस्तों, राज्यपाल के द्वारा, राज्यपाल के द्वारा सौंपे गए विधिक कार्यों के विषय में सलाह देते हैं सरकार को। राज्यपाल के द्वारा सौंपे गए विधिक कार्यों के विषय में सलाह देते हैं सरकार को। फिर उसके बाद में दोस्तों, चूंकि मैंने आप लोगों से कहा कि राज्य सरकार के वकील होते हैं, अब जब वकील होते हैं तो राज्य सरकार अगर किसी कानून का उल्लंघन करती है, संविधान का उल्लंघन करती है, तो राज्य सरकार के ऊपर केस लगेगा। वो राज्य सरकार के ऊपर राज्य के किसी न्यायालय में लग सकता है। तो उस न्यायालय में जाकर के राज्य सरकार की तरफ से सुनवाई का काम करते हैं, राज्य सरकार की तरफ से वकालत का काम करते हैं, क्योंकि राज्य सरकार के वकील होते हैं। तो अगला पॉइंट लिखेंगे कि राज्य के किसी, राज्य के किसी भी न्यायालय के समक्ष, राज्य के किसी भी न्यायालय के समक्ष सुनवाई करने का अधिकार रखना, सुनवाई का अधिकार रखना, किसी भी न्यायालय के समक्ष जाकर के सुनवाई का अधिकार रखते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके संदर्भ में है, जो कि भारतीय संविधान के आर्टिकल 177 में दिया हुआ है, है ना, जो आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर लिखा भी हुआ है। आर्टिकल 177, इसमें ये बात बोली गई है कि राज्य विधानमंडल का सदस्य ना होते हुए भी राज्य के महाधिवक्ता राज्य विधानमंडल के जो प्रक्रियाएं हो रही हैं या बैठक जो हो रही है उसमें शामिल हो सकते हैं, राज्य विधानमंडल की समितियों के सदस्य हो सकते हैं, राज्य विधानमंडल की समितियों की बैठक में हिस्सा भी ले सकते हैं। लेकिन चूंकि वह राज्य विधानमंडल के सदस्य नहीं होते हैं, इसलिए इसलिए बैठक के समय कभी भी जब किसी विषय पर मतदान हो रहा होता है तो वो मतदान नहीं कर सकते। समिति में भी किसी भी विषय पर अगर मतदान हो रहा है तो ये मतदान नहीं कर सकते। अब प्रश्न ये उठता है कि इनको ये राइट्स क्यों दिया गया है? क्योंकि ये राज्य सरकार के वकील हैं। अगर राज्य सरकार से कानूनी संबंधी कोई प्रश्न पूछ लिया गया जिसके संबंध में जब उत्तर देना है तो कानून की बारीकियों से उत्तर देना पड़े, तो ऐसी परिस्थिति में ये राज्य सरकार की तरफ से बैठक में उपस्थित होकर के और राज्य सरकार की तरफ से उस उत्तर को देने में मंत्री की मदद करते हैं या फिर स्वयं भी राज्य सरकार की तरफ से उत्तर दे सकते हैं। इसके लिए इनको बिना सदस्य होते हुए भी सदन के अंतर्गत बैठक में भाग लेने दिया जाता है। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है कि राज्य का वह व्यक्ति या अधिकारी कौन है जो सदस्य ना होते हुए भी राज्य विधानमंडल की बैठक में भाग लेता है, तो वह है महाधिवक्ता। ये कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? आर्टिकल 177 में लिखा हुआ है। नोट कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज का। आर्टिकल 177 के तहत वह राज्य विधानमंडल की, वह राज्य विधानमंडल की कार्यवाही में भाग ले सकता है, राज्य विधानमंडल की कार्यवाही में भाग ले सकता है, राज्य विधानमंडल की समितियों का सदस्य बन सकता है, राज्य विधानमंडल की समितियों का सदस्य बन सकता है। परंतु, परंतु इन दोनों में, परंतु इन दोनों में मतदान करने का अधिकार नहीं रखता, क्योंकि वह सदस्य नहीं होता, इसलिए मतदान करने का अधिकार नहीं रखता है। तो ये दोस्तों महाधिवक्ता के संदर्भ में उनके कार्य एवं शक्तियां हो जाता है। कोई भी क्वेश्चन यहां से आप लोगों का पूछा जा सकता है। महाधिवक्ता का आर्टिकल पूछा जा सकता है, योग्यता पूछी जा सकती है, नियुक्ति पूछी जा सकती है, त्याग पत्र पूछा जा सकता है, वेतन भत्ते पूछे जा सकते हैं, कार्य एवं शक्तियों से संबंधित कौन सा सत्य है असत्य है ये पूछा जा सकता है। वह राज्य विधानमंडल की बैठक में भाग ले सकते हैं, कौन से आर्टिकल में दिया गया है, ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। अब इसके बाद आगे की बात करें अगर हम लोग तो नेक्स्ट कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं दोस्तों।
मध्य प्रदेश राज्य के प्रथम महाधिवक्ता कौन रहे थे? तो मध्य प्रदेश राज्य के प्रथम महाधिवक्ता रहे थे श्री एम अधिकारी जी। मध्य प्रदेश राज्य के प्रथम महाधिवक्ता श्री एम अधिकारी जी रहे थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार MPPSC के अंतर्गत इसे पूछा जा चुका है। फिर उसके बाद वर्तमान महाधिवक्ता एट प्रेजेंट, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Shri Prashant Singh. Triple star point है दोस्तों, ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। श्री प्रशांत सिंह वर्तमान में राज्य सरकार के महाधिवक्ता है। अब इसके बाद महाधिवक्ता का मुख्यालय कहाँ पर है? जबलपुर में। हालाँकि उसके जो आ, सब हेडक्वार्टर्स की अगर हम लोग बात करें, ऑफिस वगैरह जो है वो दोनों खंडपीठ अर्थात इंदौर और ग्वालियर खंडपीठ के अंतर्गत भी है, लेकिन मुख्यालय की बात करें महाधिवक्ता का तो वह जबलपुर के अंतर्गत ही है। तो जबलपुर में ही हाईकोर्ट का मुख्यालय भी है, तो जबलपुर में ही राज्य सरकार के वकील का भी मुख्यालय वहीं पर ही होगा। इन सभी जगह से आप लोगों के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं दोस्तों। तो ये क्लास आज हम लोग यहीं पर खत्म करते हैं। इससे अगर कोई भी डाउट है आप लोगों को तो कमेंट जरूर कर दीजिएगा, और अगर क्लास आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा, और अपने कमेंट्स के माध्यम से मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी और मेरी इस यूट्यूब की क्लासेस आपको कैसी लग रही हैं। जय हिंद, जय भारत।